दोस्तों छे साल के बच्चे के कुर्टे की कटिंग करेंगे कुर्टे का नाप है 26 इंच लंबई है 22 इंच सीना है 12 इंच शोल्डर है और 16.5 इंच की आस्तीन है गला 11 इंच है इसके अंदर अपन 1.5 इंच प्लस करके 12.5 इंच की इस्टेन लगाएंगे तो दोस्तों 26 इंच इनियुक, 36 इंच का इसका अर्ज है 36 इंच वाला थीन मिटर कप्ड़ा है और सबसे पहले ओपन दामन निकलने के लिए अपने को जो सीना होता है उसस सीने का चाहता है और उस math के अंदर अपने को बच्या है इसलिए 5 इंच प्लस करना पड़ेगा तो सिना इसके अंदर है 22 इंच 22 इंच का हदा करेंगे तो 11 इंच होगा और 11 के अंदर अगर आपन 5 इंच प्लस करेंगे 11 और 5 16 इंच होगा तो इस तरह से हपन 16 इंच अपन दामन रखेंगे ठीगे अब यह कबड़ा है डबल कर रखा है मैंने यह पूरा तो यहां से अपने निशान लगाएंगे 8 इंच पर और यहां पर भी अपने 8 इंच पर निशान लगा देंगे इस तरह से 8 का दूना हो जाएगा दूना हो जाएगा 16 इंच तो अपने इसको इस तरह से बिछा देंगे यह दोस्तो लंबा यह 26 इंच मेना आधा इंच इसमें मार्जीन कर लिया है इस तरह mature 26 इंच आपने इशान लगाएंगे और यह से आपने 0.302 इंच के लिए डॉन करेंगे का शोल्डर डांके लिए निशान लगाएंगे सीना अपने 20 इंच सब्सक्राइब निशान लगाएं इसके बाद इंच पर निशान लगाएं और यहां से यहां तक आपन पाँच इंच के लिए निशान लगाएं और यहां से यहां दो इंच अपन सिलेगी लिए निशान लाएं ओप सिलेगी दोस्तों यहां से गले के लिए लेंगे अपन दो इंच और इधर से लेंगे अपन पोने दो इंच इस तरह से अपन इसको बॉल बना देंगे यहां शोल्डर के लिए अपन यह जो गला के लिए दो इंच लिया है इंची टैप इस तरह से रख देंगे यहां उगली रखेंगे दो इंच पर और इसको गुमा देंगे इस तरह से अब स्पोर्डर अपना है 12 इंच तो बढार का अधा होता है 6 तो अपन यहां चेंच का निशान लगा देंगे और मार्जिन के लिए अलग से हादा इंच का निशान ऑल लगा देंगे तो इस तरह से यहुआच 4 इंच पर टोटल यह 5 इंट पर निशान लागा is hisision के आगे Jam Já pai मैं यहां पर सवा दो एंच ले रहा हूं आप चाहें दो एंक्श ले लीजी ich you फिटिंग बनाना laien तो आप उनन fazem javid sna में दिर रहा हूँ आप चाये तो दो इंच ले सकते हैं और आप चाये तो पनड़ी ले सकते हैं अगर बच्चे को फिट ना ना है तो पनड़ी रखिए लेकिन बच्चे के कुर्टा उतारने、 और पेनाने में बहुत दिक्षत होगी दोस्तों अब यहां से अपन इसको यहां से यहां तक मिला गएंगे इस तरह से दोस्तों यहां सामने जो पट्टी खुली रखेंगे उसके ले लिए आप 8 इंच कि आड यह से ज्यादा मत लिए क्योंकि लंबवी बच्चों की कम होती है कि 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 कर दो बादी कर दो कहते हैं तो बादी को पालता है कर दो कर दो कि भी आप तो जो बादी के खिब एया जा कि आप तो ये दो सो फ्रंट निकालने के बाद में जो बचा हुआ कपड़ा है यह एक इसी अरच के वाले कपड़े को अपन डबल फोल्ड कर देंगे इस तरह से और यहां से अपन बेग निकाले है तो यह मैंने फ्रंट बिचा दिया है तो यहां से बेग आप उपर 1.5 ज्यादा गटिंग यहां से आप डेड़िंच ज्यादा लेंगे बेग अब यहां से यह डेड़िंच पर आपना इंचरे पकड़ रखा है यहां से आप इसको ऐसे अब यह जो बचा है इस पॉन इंच पर आप निशान लगा देज़ें और यहां से आप इस तरह से बुले देज़ें अब यह बेग अपन इस फ्रेंट के बराबर यहां तक बराबर कटिंग करेंगे बुस्टों यह बारा इंच पर निशान लगाएं और आधा इंच सिलाई के लिए लिए इस तरह से इस तरह से आप यह तेरा इंच पर निशान लगाएं यहां से आप इसको फ्रेंट के बराबर नहीं कटिंग करते हुए थोड़ा बड़ा के मार्जिन कटिंग करिए इस तरह से बेख बड़ी कटे लिए ठीके दोस्तों यह बेग और फ्रेंट दोनों की कटिंग हो चुकी है अब यह यहां से यहां जो है वो साइट पोकेट जो होती है उस निशान लगा है इस पर बनके से कट लगा जिए कोर्प सफॉ कि व्यांऄ रहें पर किक टलउया ज work कि को शेख भी की किस्ट और दोस्तों यहुँग को इस बेग अपर सब्सक्राइव शॉप को थे मिलकश्या धे पर मिला दीगी प्धे इस तरह से भी बढ़ रही है इस तरह से तो इस बेक को आप यहां से कट लगा दीए और वापिस कि इसको सब्सक्राइब कर दीजिए अगर आप इस तरह से कटिंग कर रहे हैं तो यह बिल्कुल सिधा रहेगा इसमें कोई कि french gi फो आपंने आफ़ नहीं हायगा में दोस्तों आस्थ्इं की गटिंग करेंगे одिखuren क्यू यह आस्थीन की लंबई है gusto कि साड़ा इंच o i am civ le ard निशान लगाया और ने राख लिए मार्जन रखेंगे उ यहां से से ले जाए ही और आदा इंच नीचे से मार्जिन रखेंगे यहां किसी ले जाएगे इस तरह से आपने 16 प्लस एक इंच जादा कर देंगे तो यह साड़ा 17 इंच में निशान लगा दिया है और इसकी चोड़ाई जो सीना है उसका वनफोर्थ सीना 22 इंच है उसका वनफोर्थ होगा साड़ा पांच इंच तो साड़ा पांच इंच पर में निशान लगा देता हूं और यहां से कि साड़ा चार इंच मोरी के लिए रखते हैं अब कि अधियर दोस्तों और यहां से यह ड्राइंग जो आप करें हमेशां उल्टे कपड़े पर करिए मैंने हमेशां उल्टे कपड़े करनी है सिधे कपड़े नहीं करनी है दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए शेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए यह बहुत से कमेंट्स आते हैं कि आप इत्ते साल के बच्चे का कटिंग करिए कुर्टा कटिंग करिए शल्वार कटिंग करिए तो इसलिए मुझे यह अलग-अलग साल के बच्चों के लिए अलग-अलग कटिंग करने पड़ती है वीडियो बनाना पड़ता है तो दोस्तों यह च्छे साल के बच्चे का मैं कुर्टे कीजिए कर रहा हूं तो इसमें बहुत सीवार रहे कि बच्च्चे के नाप अलग-अलग होते हो मैं दूबला वोता है को हुआ हलका हुआ होता है तो सब के नाप अलग-अलग आए तो आप अपने नाप के हिसाब से कटिंग करें यह वाला हिस्सा आगे फ्रेंट में जूड़ेगा और यह वाला हिस्सा बेग में जूड़ेगा यहाँ पर अपन उल्टे की निशान लगा देते हैं अब अब हम दुसी कटिंग करें दुसी हासिन की कटिंग करें यह कपड़ा सीधा है और यह उल्टा है लेकिन यह वाला हिस्सा सीधा सीधे को सीधे की तरफ रखे आप आश्टिंग की कटिंग करें कि दोस्तों वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए अपन इधर भी उल्टे का निशान लगा देते हैं तो यह दोनों आस्तिंग की गडिंग हो चुकी है झाल इंग हो यह था है